Hello friends, welcome back to my channel Civil Users. दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूं एक और फ्रस्ट्रेटेड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कि what is dot B A K file in AutoCAD, मतलब कि AutoCAD की जो डॉट बैक फाइल होती है वो क्या होती है और बैक फाइल का क्या यूज़ होता है AutoCAD में, बैक फाइल कब क्रिएट होती है, बैक फाइल को हम कैसे ओपन कर सकते हैं AutoCAD में, और can we recover AutoCAD corrupted files by using bak file in AutoCAD, मतलब कि AutoCAD की corrupted फाइल्स को क्या हम बैक फाइल का यूज करके रिकवर कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको इन सभी प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन बताऊंगा। और फ्रेंड्स बेसिकली आज की जो वीडियो है वो सभी AutoCAD यूजर्स के लिए है, ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले बताना चाहूँगा कि मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में AutoCAD की एक फ्रस्ट्रेटेड प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताया था कि how to recover AutoCAD deleted files या फिर how to recover AutoCAD corrupted files, मतलब कि AutoCAD की करप्टेड या deleted files को आप कैसे रिकवर कर सकते हो। और फ्रेंड्स अगर आप एक AutoCAD यूज़र हो, AutoCAD को आप यूज़ करते हो, तो फ्रेंड्स मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि AutoCAD को यूज़ करने से पहले आपको एक सेटिंग करनी ज़रूरी है जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अदरवाइज़ आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी अगर आपने वो सेटिंग नहीं की। तो फ्रेंड्स आप मेरी इस पिछली वीडियो को जाके देख सकते हो, आपको सेटिंग के बारे में भी पता चलेगा और AutoCAD की corrupted फाइल्स को कैसे रिकवर करना है उसके बारे में भी मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और ऊपर आई बटन पर क्लिक करके भी आप इस वीडियो को चेक कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अभी बात करते हैं AutoCAD की बैक फाइल के बारे में। फ्रेंड्स सबसे पहले क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, what is bak file in AutoCAD, मतलब कि AutoCAD में बैक फाइल जो होती है वो क्या होती है। फ्रेंड्स यहाँ पे बैक का मतलब होता है बैकअप, यानी कि AutoCAD की जो बैक फाइल होती है वो बैकअप के लिए काम आती है, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट ये था। दूसरा पॉइंट के बारे में बात करेंगे, use of dot bak file in AutoCAD, मतलब कि बैक फाइल का AutoCAD में यूज क्या है। बेसिकली फ्रेंड्स जब आप AutoCAD में काम कर रहे हो और आपने अपनी किसी फाइल को सेव करके रख लिया है अपने कंप्यूटर में, ठीक है, बट जब आप उस फाइल को वापस ओपन करते हो DWG फाइल को, तो वो सपोज कीजिए आपकी वो फाइल करप्ट हो चुकी है, तो, तो उस केस में आप क्या करोगे, उस केस में आपको क्या करना है, आपको अपनी DWG वाली फाइल को डिलीट कर देना है। उसके बाद आप अपनी डॉट बैक फाइल का यूज करके अपने पुराना डेटा को, अपनी पुरानी फाइल को वापस से रिकवर कर सकते हो, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स थर्ड क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे, when dot bak file created, मतलब कि ये जो बैक फाइल होती है कब क्रिएट होती है। फ्रेंड्स सपोज कीजिए अगर आप AutoCAD में काम कर रहे हो, किसी नई फाइल पे काम कर रहे हो, जब तक आप उस फाइल को सेव नहीं करोगे तब तक आपकी बैक फाइल क्रिएट ना हो, नहीं होगी, बट जब आप उस फाइल को सेव कर दोगे तभी आपकी वो बैक फाइल क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। और फ्रेंड्स एक पॉइंट और कि जब आप AutoCAD पे काम कर रहे हो तो AutoCAD की जो बैक फाइल होती है वो टाइम टू टाइम रिप्लेस होती रहती है। कैसे रिप्लेस होगी, जब आप अपनी AutoCAD की करंट फाइल को जिस फाइल में आप काम कर रहे हो उसको सेव करते रहते हो बार बार, तो उसी के अकॉर्डिंग वो फाइल रिप्लेस होती रहती है, ठीक है। सपोज कीजिए आपने एक मिनट पहले कुछ काम किया और उस फाइल को सेव कर दिया, ठीक है, उसके बाद आपने पाँच मिनट तक कुछ और काम किया बट उसको आपने सेव नहीं किया, तो फ्रेंड्स जो पहला डेटा था सिर्फ वही उस बैक फाइल में सेव हुआ था, बाकी का जो आपने पाँच मिनट तक का काम किया था वो उस फाइल में सेव नहीं हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। दोस्तों फोर्थ पॉइंट के बारे में बात करेंगे, how to open bak file in AutoCAD, मतलब कि AutoCAD की जो बैक फाइल होती है उसको आप कैसे ओपन कर सकते हो और AutoCAD में कैसे यूज कर सकते हो। फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का जवाब मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। फिफ्थ क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, can we recover AutoCAD corrupted files by using bak file in AutoCAD. क्या हम AutoCAD की corrupted files को recover कर सकते हैं बैक फाइल का यूज करके या नहीं। दोस्तों ये पॉइंट थोड़ा सा समझने वाला है। देखिए सपोज कीजिए आपकी कोई फाइल आपने अपने लैपटॉप अपने कंप्यूटर में सेव करके रखी है, ठीक है, और वो बाई चांस जब आप उसको ओपन कर रहे हो तो वो करप्ट हो चुकी है, ओपन नहीं हो रही है, तो उस केस में आप AutoCAD की वो बैक फाइल का यूज करके अपनी फाइल को recover कर सकते हो। बट सपोज कीजिए अगर आप AutoCAD में काम कर रहे हो, ठीक है, और आपने वो फाइल को सेव नहीं किया है, तो उस केस में आपकी बैक फाइल का कोई भी काम नहीं है, क्योंकि आपकी बैक फाइल ही क्रिएट नहीं होगी अगर आपने अपनी उस AutoCAD की फाइल को सेव नहीं किया है, ठीक है। और फ्रेंड्स एक पॉइंट और बताना चाहूँगा, सपोज कीजिए आप AutoCAD में काम कर रहे हो, ठीक है, आपने एक मिनट पहले काम किया था वो आपने AutoCAD में सेव कर लिया, बट फाइव मिनट के बाद जो आपने काम किया था वो सेव नहीं किया, तो फ्रेंड्स उस बैक फाइल का यूज़ करके भी आप उस डेटा को recover नहीं कर सकते अगर आपने अपनी फाइल को सेव नहीं किया है तो। और दोस्तों अपनी फाइल को सेव करने के लिए, ऑटोमेटिक सेव करने के लिए मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताया है, एक सेटिंग मैंने आपको बताई थी, उसको आप ज़रूर से ज़रूर करके रखें ताकि आगे जाके आपको कोई भी प्रॉब्लम ना हो जब आप AutoCAD पे काम कर रहे हो, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स अभी हम बात करते हैं AutoCAD की बैक फाइल क्या होती है, किस तरह से होती है और किस तरह से आप उसको AutoCAD में ओपन कर सकते हो और किस तरह से AutoCAD की करप्टेड या फिर डिलीटेड फाइल्स को recover कर सकते हो AutoCAD में, ठीक है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम यहाँ पे एक नई फाइल ले लेते हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पे कंट्रोल एन प्रेस करूंगा या फिर ऊपर यहाँ पे लेफ्ट में क्लिक करके एप्लीकेशन मेन्यू पे न्यू पे क्लिक कर दूंगा, ठीक है। उसके बाद ओपन पे क्लिक करना है, ठीक है। दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हो AutoCAD की एक फाइल ड्राइंग नंबर टू के नाम से यहाँ पे ओपन हो चुकी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों सबसे पहला काम है हमारा, यहाँ पे हम इस फाइल को सेव करेंगे। कैसे सेव करेंगे, ऊपर एप्लीकेशन मेन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। उसके बाद मैं इसको लोकेशन दे देता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे डेस्कटॉप पे न्यू फोल्डर में इसको मैं यहाँ पे सेव कर देता हूँ, ठीक है। ड्राइंग टू है नाम है इसका, मैं यहाँ पे इस फाइल को नाम दे देता हूँ वन टू थ्री, ठीक है। मैंने इसको वन टू थ्री नाम दिया और मैं इसको यहाँ पे सेव कर दिया है, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी हम क्या काम करेंगे, अपने न्यू फोल्डर में जाके चेक करेंगे कि क्या बैक फाइल क्रिएट हो चुकी है या नहीं। तो सिंपली इसको मिनिमाइज करेंगे, उसके बाद हम यहाँ पे न्यू फोल्डर को ओपन करेंगे इस तरह से।
और फ्रेंड्स अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि AutoCAD की बैक फाइल अभी तक यहाँ पे क्रिएट नहीं हुई है, ठीक है। तो सिंपली अभी आपको क्या करना होगा, वापस से अपने AutoCAD को ओपन करना होगा। यहाँ पे वन टू थ्री वाली फाइल को हम यहाँ से ओपन करेंगे, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी हम क्या करेंगे, इस फाइल में थोड़ा सा काम करेंगे। क्यों? अगर जब तक आप AutoCAD की किसी फाइल में काम नहीं करोगे, काम करके उसको सेव नहीं करोगे, तब तक आपकी AutoCAD की बैक फाइल क्रिएट नहीं होगी, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पे कुछ काम कर लेता हूँ, ठीक है, कुछ भी मैं एक्स वाई जेड यहाँ पे काम किया इस तरह से, ठीक है फ्रेंड्स, ये मैंने यहाँ पे कुछ काम किया और इसको मैं अभी सेव कर देता हूँ कंट्रोल एस, ठीक है, या फिर आप ऊपर यहाँ पे क्लिक करके इसको सेव कर सकते हैं वापस। ये सेव हो चुकी है। अभी हम फिर से AutoCAD को मिनिमाइज करेंगे और फ्रेंड्स अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हो कि AutoCAD की जो डॉट बी ए के फाइल है वो यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अभी हम क्या करेंगे, वापस से AutoCAD को ओपन करेंगे इस तरह से, ठीक है। और ये जो फाइल हम पे जिस पे हम काम कर रहे थे इसको हम यहाँ से क्लोज करेंगे। या मैं इसको कट किया, ठीक है, और इसको AutoCAD को यहाँ से मिनिमाइज कर दिया, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, ये जो वन टू थ्री वाली फाइल है, ठीक है, ये जो वन टू थ्री वाली फाइल DWG फॉर्मेट की है, इस पर हम राइट क्लिक करेंगे और इस फाइल को हम यहाँ से कर देते हैं डिलीट, ठीक है, डिलीट करेंगे। अभी आप देख सकते हो कि AutoCAD की वो DWG file format वाली फाइल डिलीट हो चुकी है, ठीक है। उसके बाद आपको क्या काम करना है, इस डॉट बी ए के फाइल को यूज करना है। कैसे करेंगे, AutoCAD में सेम टू सेम डेटा हमें वापस चाहिए जो हमने जिस फाइल में काम किया था, ठीक है। तो इस पर क्लिक करके राइट क्लिक करना है, उसके बाद आपको रीनेम पे क्लिक करना है, ठीक है। रीनेम पे क्लिक करने के बाद ये जो डॉट बी ए के फॉर्मेट है, ठीक है, इसको आपको चेंज कर देना है। यहाँ पे आपको लिखना है DWG, उसके बाद एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन शो करना है, are you sure want to change it, yes, हम इसको चेंज करना चाहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि इस फाइल का फॉर्मेट जो है वो DWG file में हो चुका है, ठीक है। तो सिंपली अभी इसको ओपन करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, इसको ओपन कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो काम हमने AutoCAD की फाइल में किया था वो सेम टू सेम अभी इस फाइल में वापस आ चुका है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स सिंपली अभी हम इसको फिर से सेव करेंगे, यहाँ से इस पर हम सेव करेंगे और उसके बाद वापस से हम इसको मिनिमाइज करेंगे। तो फ्रेंड्स आप फिर से देख सकते हो कि AutoCAD की बैक फाइल फिर से ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स कहने का मतलब ये है कि आप AutoCAD की बैक फाइल का यूज़ तब तक कर सकते हो जब आप AutoCAD की किसी भी फाइल पे काम करते हुए उसको बार-बार सेव कर रहे हो, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर आप ये जानना चाहते हो कि AutoCAD की फाइल को किस तरह से ऑटोमेटिक सेव करते हैं और कहाँ पे सेव करते हैं कंप्यूटर की किस लोकेशन पे, तो आप पिछली वीडियो को जाके जरूर से जरूर चेक करना, ठीक है। तो फ्रेंड्स आई होप कि अभी आप अच्छे से समझ गए होंगे कि बैक फाइल क्या होती है AutoCAD में और किस तरह से यूज़ करना होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो और शेयर करो, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.